नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel crack the competition में। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम SSB constable tradesman के एग्जाम के लिए जीके के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस करेंगे जो कि प्रीवियस ईयर के पेपर से लिए गए हैं। सभी क्वेश्चंस आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अपीयर होंगे और इनकी pdf के लिए आप हमारे telegram group या फिर व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, Who introduced the Indian University Act? तो भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम किसके द्वारा पेश किया गया था? तो लॉर्ड कर्जन द्वारा भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 पेश किया गया था। इंडिया में एजुकेशन प्रोसीजर के लिए और शिक्षा संबंधित नीतियों में सुधार के लिए इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट को पास किया गया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Lord Curzon. अगला प्रश्न है दोस्तों, the constitution of India was amended for the first time in which year? तो भारत के संविधान में पहली बार किस वर्ष संशोधन किया गया? तो दोस्तों 1951 में भारत के संविधान में पहली बार अमेंडमेंट किया गया। और दोस्तों अमेंडमेंट का जो प्रोसीजर है वो हमारे संविधान के पार्ट 20 और आर्टिकल 368 के अंतर्गत आता है। तो इतनी बात आप यहाँ से याद रखेंगे, ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी जा सकती है। अगला प्रश्न, lake formed in a cut off river meander is called. जब एक बहती हुई रिवर को मेन स्ट्रीम यानी कि मुख्य धारा से काट दिया जाता है तो उससे एक झील का निर्माण होता है। उस झील को क्या कहा जाता है दोस्तों? उस झील को कहा जाता है ऑक्सबो लेक। ठीक है, जैसे कि झेलम नदी से कटकर डल लेक बनी हुई है, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? Oxbow lake. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में रिपीटेडली पूछा जाता है। The heaviest naturally occurring element is, तो प्राकृतिक रूप से प्राप्त होने वाला सबसे भारी तत्व कौन सा है? तो यूरेनियम जो है दोस्तों वो हैवीएस्ट नेचुरली अकरिंग एलिमेंट है और इसका एटॉमिक नंबर होता है 92। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यूरेनियम। फिर है दोस्तों, purity of metal can be determined with the help of, तो धातु की शुद्धता का पता किस प्रिंसिपल या फिर किस नियम के थ्रू लगाया जा सकता है? तो आर्किमिडीज प्रिंसिपल यानी कि आर्किमिडीज के सिद्धांत के अनुसार हम धातु की शुद्धता का पता लगा सकते हैं। इसके अनुसार हम धातु की डेंसिटी और बाउंसी की हेल्प से मेटल की प्यूरिटी का पता लगा सकते हैं कि ये कितना डेंस है, इसका घनत्व कितना है। ठीक, When is the world liver day observed every year? तो विश्व लीवर डे यानी कि जिगर दिवस हर साल कब मनाया जाता है? दोस्तों प्रत्येक वर्ष 19 अप्रैल को वर्ल्ड लीवर डे मनाया जा सकता है। इससे मिलता जुलता एक और डे है जो एग्जाम में पूछा जाता है कि वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे कब मनाया जाता है। दोस्तों हेपेटाइटिस डे प्रत्येक वर्ष 28 जुलाई को मनाया जा, जाता है। और इस वर्ष की हेपेटाइटिस डे की थीम थी हेपेटाइटिस फ्री फ्यूचर। क्या थी? Hepatitis free future. दोस्तों हेपेटाइटिस एक लीवर की डिजीज होती है, ठीक है ना। तो लीवर डे मनाया जाता है 19 अप्रैल को और हेपेटाइटिस डे मनाया जाता है 28 जुलाई को, तो आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है the first country which discovered sea route to India. तो पहला देश जिसने भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज की, तो उसका आंसर है पुर्तगाल। तो दोस्तों पुर्तगाल के जो वास्को डी गामा थे, तो वास्को डी गामा ने भारत के लिए चौदह सौ पचानवे से चौदह सौ निन्यानवे के बीच में समुद्री मार्ग की खोज की थी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, Portugal. Which of the following is the oldest Veda? तो सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो सबसे पुराना वेद है दोस्तों ऋग्वेदा। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन काफी बेसिक है लेकिन एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर है the oldest Veda is Rigveda. In which game the term tee is used? तो दोस्तों टी शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? तो इसका आंसर है गोल्फ में। दोस्तों जो गोल्फ की बॉल का स्टैंड होता है जो आपको ये दिख रहा है यहाँ पर, इसे टी कहा जाता है, ठीक है ना। और यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि गोल्फ किस देश का राष्ट्रीय खेल है? दोस्तों स्कॉटलैंड का राष्ट्रीय खेल है गोल्फ। कौन से देश का है? स्कॉटलैंड, ठीक है ना। Who was the first Muslim president of India? तो भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? दोस्तों जा, डॉक्टर जाकिर हुसैन जो थे वह भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे, जो कि 1967 से 1969 तक इंडिया के प्रेसिडेंट रहे। तो इसका आंसर है option number T C, doctor Zakir Hussain. Which committee recommended for three language formula? तो किस समिति ने त्रिभाषा फॉर्मूले की सिफारिश की थी? तो कोठारी कमेटी, जिसको कि नेशनल एजुकेशन कमेटी भी कहा जाता है, 1968 में इन्होंने त्रिभाषा या थ्री लैंग्वेज फॉर्मूले की रिकमेंडेशन दी थी। दोस्तों थ्री लैंग्वेज फार्मूला जो था एक लैंग्वेज लर्निंग पॉलिसी थी, जिसके अंतर्गत कि पूरे देश के अंदर इंग्लिश, हिंदी और इसके साथ एक क्षेत्रीय भाषा को पढ़ाया जाता था। Which of the following is not a terrestrial planet? तो निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थलीय ग्रह नहीं है? तो दोस्तों जुपिटर एक स्थलीय ग्रह नहीं है। दोस्तों टेरेस्ट्रियल प्लेनेट वो प्लेनेट होते हैं जो इनर प्लेनेट होते हैं, जैसे कि मर्क्यूरी, वीनस, अर्थ और मार्स, जो कि सन के बहुत नज़दीक होते हैं और मेटलिक मेटल से बने होते हैं, ठीक है ना। मेटलिक मटेरियल जो होते हैं उनसे बने होते हैं, लेकिन जुपिटर जो है एक टेरेस्ट्रियल प्लेनेट नहीं है। तो इसको ध्यान में रखेंगे, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option number C is right answer.
अगला है the policy of family planning was adopted by government of India. तो भारत सरकार द्वारा किस वर्ष परिवार नियोजन की नीति अपनाई गई? दोस्तों परिवार नियोजन की नीति भारत सरकार द्वारा 1952 में अडॉप्ट की गई। परिवार नियोजन के तहत एक परिवार में कम से कम बच्चे पैदा करने का लक्ष्य रखा गया, जिससे कि पॉपुलेशन में कमी आ सके, ठीक है ना। अगला प्रश्न है which of the following is the largest part of human brain. तो मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा कौन सा होता है? तो दोस्तों इसका आंसर है सेरेब्रम। सेरेब्रम जो है ब्रेन के मास का टू थर्ड होता है और यह थॉट और एक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। इसमें दो हेमिस्फीयर होते हैं और प्रत्येक हेमिस्फीयर में चार लोब होते हैं, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? The largest part of human brain is cerebrum. Which nutrient is digest first in the mouth. तो खाना खाते ही कौन सा पोषक तत्व तो सबसे पहले मुंह में पच जाता है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। दोस्तों हमारे मुंह में सैलाइवरी एंजाइम्स होते हैं जैसे कि एमाइलेज, ये जो कार्बोहाइड्रेट के फूड स्टार्च होते हैं इनको ब्रेक डाउन कर माल्टोज में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कार्बोहाइड्रेट। अगला है दोस्तों, इनको मैं हिंदी में नहीं कर पाया हूँ, माफी चाहता हूँ। Postal ballot voting is otherwise called. तो जो पोस्टल वोटिंग होती है उसे और क्या कहा जाता है? तो पोस्टल वोटिंग को प्रॉक्सी वोटिंग भी कहा जाता है। दोस्तों पोस्टल वोटिंग होती क्या है कि बैल जो भी हमारे सेना के जवान होते हैं, सर्विसमैन होते हैं या फिर पैरामिलिट्री जवान होते हैं, तो वो इलेक्शन के समय वहाँ पर अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में प्रेजेंट नहीं हो पाते हैं। तो उन्हें क्या किया जाता है, एक बैलेट पेपर दिया जाता है, उस बैलेट पेपर में वो वोट देते हैं और पोस्ट के थ्रू उसको सेंड कर देते हैं। तो इसे क्या कहा जाता है, प्रॉक्सी वोटिंग कहा जाता है। Option number two is right answer. अगला प्रश्न है the Indian naval ship being converted into a maritime museum. तो कौन सा एक इंडियन इंडियन नेवी का शिप है जिसको कि समुद्री संग्रहालय के रूप में कन्वर्ट कर दिया गया है? दोस्तों आईएनएस विक्रांत को समुद्री संग्रहालय के रूप में कन्वर्ट कर दिया गया है, ठीक है ना। फिर है Banabhatta was the court poet of which emperor. तो बाणभट्ट जो है किस एम्परर, किस राजा के राजदरबारी कवि थे? तो ये थे हर्षवर्धन के। और हर्षवर्धन किस वंश का शासक था दोस्तों? पुष्यभूति वंश का शासक था, पुष्यभूति या फिर वर्धन वंश। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। फिर है the father of extremist movement in India. तो भारत में जो एक्सट्रीमिस्ट मूवमेंट था, एक्सट्रीमिस्ट मतलब गरम दल वाले नेता कौन से थे जो कि ये चाहते थे कि अंग्रेजों से फाइट करके देश को आज़ाद कराया जाए। तो दोस्तों बाल गंगाधर तिलक जो थे वह एक्सट्रीमिस्ट मूवमेंट के फादर उनको कहा जाता है इंडिया में। और दोस्तों जो ब्रिटिश लोग थे, अंग्रेज थे, वो इनको फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट कहते थे, ठीक है ना। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि अंग्रेजों द्वारा किसको फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट कहा जाता है, तो वो हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक को, ऑप्शन नंबर फोर।
तो दोस्तों ये थे हमारे आज के प्रश्न। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो काइंडली इसको शेयर कर देना और अधिक से अधिक लाइक कर दीजिए ताकि सभी लोगों को इसका फ़ायदा मिले। Thank you, have a nice day.